नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है Academy 24x7 के इस daily current affairs के वीडियो सेशन में। दोस्तों आज है 30 जनवरी का दिन और हम यहाँ पर इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट current affairs के एमसीक्यूज और उनसे बनने वाले कि आपके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को भी हम साथ में डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। वीडियो देखते समय आपके मन में अगर कोई सवाल आता है तो आप बिना किसी हेजिटेशन के पूछ सकते हैं। देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। हाल ही में जारी लिस्ट के अनुसार कौन सा भारतीय ब्रांड दुनिया का पांचवां सबसे मजबूत ब्रांड बना है? जी हाँ, अभी हाल ही में एक लिस्ट जारी की गई ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल 500 की तरफ से। किसकी तरफ से? ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल की तरफ से, जिसमें कि पूरी दुनिया के फेमस 500 ब्रांड या फिर यूँ कहें कि सबसे ज़्यादा मजबूत ब्रांड्स को शामिल किया गया, जिसमें से भारत का एक ब्रांड है जिसको पांचवां स्थान मिला है। ठीक है, वो है आपका कौन सा ब्रांड? जियो ब्रांड, जियो जी, ठीक है ना, जो आप मोस्टली बहुत सारे कुछ जैसे ही उन्होंने लॉन्च किया अपनी सर्विसेज को, है ना, बहुत जल्दी उन्होंने मार्केट को गेन किया। ठीक है ना, हाँ, ऐसा कहा जाता है कि वर्तमान में जियो के 40 करोड़ ग्राहक हैं। ठीक है, तो दुनिया का पांचवा सबसे मजबूत ब्रांड बना है जियो। ठीक है, अब बात करते हैं बाकी टॉप फोर की, कि बाकी जो फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ हैं वो कौन है। तो सबसे नंबर वन पर है वी चैट। आप सभी जानते हैं, बहुत से लोगों ने वी चैट के बारे में सुना भी होगा। अभी भारत की तरफ से, भारत सरकार की तरफ से ऐप बैन किए गए तो उसमें वी चैट का भी नाम था। ये क्या है, ये नाम से ही पता चलता है, चैट, एक चैट, ठीक है ना, मैसेजिंग प्लेटफॉर्म है, व्हाट्सएप की तरह है आपका वी चैट। दूसरा नंबर पर है फेरारी, ठीक है, सभी लोग जाते हैं फेरारी को। थर्ड नंबर पर एक रूसी बैंक है सेबर, ठीक है, थर्ड नंबर पर रूसी बैंक सेबर है और फोर्थ नंबर पर कोका कोला है और उसके बाद आता है भारत का जियो। ठीक है, आपको पांचों नाम जरूर से क्रम से याद रखने हैं, ठीक है ना। हाँ, दुनिया में पांचवा सबसे मजबूत ब्रांड जियो, और भारत की मैं अगर बात करें सबसे मजबूत ब्रांड तो जियो नंबर वन पर है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, दूसरा क्वेश्चन लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में घोषित जेंडर पार्क की स्थापना किस राज्य में की जाएगी? कौन सा पार्क है, नाम याद रखना है, जेंडर पार्क। तो इसकी स्थापना केरल राज्य में की जाएगी। ऑप्शन सी आपका सही होगा। यह राज्य यह पार्क क्या करेगा, ठीक है, यह पार्क क्यों स्थापित किया जा रहा है? तो यह पार्क राज्य में लैंगिक असमानता, ठीक है, जो भी जो भी जेंडर गैप है, ठीक है ना, जो भी जेंडर इनइक्वालिटीज हैं, असमानता है, जेंडर गैप है, उनको क्या है, उनका मुकाबला करने में मदद करेगा। ठीक है ना, हाँ, जेंडर असमानता को दूर करेगा, जिस इसके लिए ये आपका जेंडर पार्क स्थापित किया जा रहा है। ठीक है, कहाँ स्थापित किया जा रहा है? केरल में स्थापित किया जाता है। तो केरल के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? पिनराई विजयन, और यहाँ के गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं तीसरे क्वेश्चन की तरफ। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में जारी आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 में देश की आर्थिक विकास दर कितनी रहने का अनुमान है? जी हाँ, आप सभी जानते हैं कि देश का बजट 1 फरवरी को, ठीक है, आपका लॉन्च किया जाएगा, जारी किया जाएगा, है ना। उसके लिए आपका कल, कल यानी कि 29 तारीख को आपका आर्थिक सर्वेक्षण जारी किया गया वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी की तरफ से। उसमें उन्होंने 21 और 22 के लिए, वर्ष 2021 और 22 के लिए एक अनुमान जारी किया कि विकास दर आपकी कितनी रहने की अनुमान है। तो ये अनुमान है 11%, ठीक है ना। 11% की वृद्धि से आपकी विकास दर जो है बढ़ेगी, ठीक है ना। ऑप्शन ए आपका सही होगा। अभी दो प्रमुख संगठनों ने भी भारत की आर्थिक विकास दर का अनुमान लगाया था, मैंने क्वेश्चन भी कवर किए प्रीवियस वीडियोस में, आपने देखा भी होगा। तो आईएमएफ ने जो एक अनुमान लगाया था अपना, वो था 11.5%, जो कि बिल्कुल सटीक बैठता है भारत की, भारत के आर्थिक सर्वेक्षण के अनुमान में, ठीक है ना। हाँ, संयुक्त राष्ट्र की तरफ से भी अनुमान जारी किया गया था, वो कितना है 7.5%। तो ये दो प्रमुख संगठन हैं जिन्होंने अनुमान लगाया था भारत की अर्थव्यवस्था में, और ये भी कहा था कि भारत की अर्थव्यवस्था 2021-22 में सबसे तेज विकसित होने वाली या फिर सबसे तेज सबसे तेज वृद्धि करने वाली अर्थव्यवस्था होगी, ठीक है ना। याद रखना है, पूरी नज़र आपको बनाए रखनी है बजट के ऊपर, क्योंकि बजट से हर साल बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में। चलिए आगे बढ़ते हैं चौथे क्वेश्चन की तरफ। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरूर से कीजिएगा, ठीक है। आपका एक लाइक एक शेयर हमें मोटिवेट करता है लगातार आपके लिए बेहतर से बेहतर काम करते रहने के लिए। चौथा क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में NICSI, नाम आपको जरूर याद रखना है, ठीक है ना। अभी मैं इसका आपको फुल फॉर्म बताऊंगा। NICSI द्वारा किस वर्चुअल इंटेलिजेंस टूल को लॉन्च किया गया, ठीक है ना। क्या नाम है इसका वर्चुअल इंटेलिजेंस टूल का? तो इसका नाम है तेजस। ऑप्शन बी आपका सही होगा, ठीक है ना। हाँ, तो ये तेजस कब लॉन्च किया गया? तो NICSI की स्थापना के 25 वर्ष हुए, उसके उपलक्ष्य में इस वर्चुअल इंटेलिजेंस टूल को लॉन्च किया, ठीक है। किसने लॉन्च किया? NICSI ने, ठीक है। चलिए अब इसका फुल फॉर्म जान लेते हैं। तो एन से होगा नेशनल, आई से इंफॉर्मेटिक्स, सी से सेंटर, एस से सर्विसेज और आई से क्या होगा इनकॉर्पोरेटेड, ठीक है ना। एक बार मैं आपको फटाफट से बता देता हूं फिर से, national informatics centre services incorporated. अच्छा, ये आपका क्या काम करता है, ये आखिरकार क्या है, NICSI क्या है आपका? तो यह एक राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के अधीन सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम है, ठीक है। फिर से सुनिए, NICSI आपका राष्ट्रीय सूचना विकास विज्ञान केंद्र के अधीन सार्वजनिक क्षेत्र का एक उपक्रम है। क्या काम करता है ये? तो इसका प्राथमिक कार्य है केंद्र एवं राज्य सरकारों और देश भर के केंद्र एवं राज्य सरकारों और देश भर के अन्य सार्वजनिक उपक्रमों को ई गवर्नेंस से जुड़ी परियोजनाओं के लिए एंड टू एंड आईटी समाधान प्रदान करना, ठीक है ना। हाँ, एंड टू एंड आईटी समाधान प्रदान करना, जितने भी आपके सार्वजनिक सार्वजनिक संगठन है या फिर केंद्र और राज्य सरकारें हों, उनको ये सब ये समाधान प्रोवाइड कराता है, ठीक है। कौन? N I C S I. I hope आपको पता चल गया होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, पांचवा क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में जारी करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? Most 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 important category का आपका ये क्वेश्चन है, ठीक है। बहुत ज्यादा आपका पूछा जाता है करप्शन परसेप्शन इंडेक्स, ठीक है। तो इसमें जो भारत की रैंक रही वो पिछले वर्ष की तुलना में खराब हो गई। जी हाँ, छह स्थान भारत नीचे की ओर खिसक गया। 2019 में भारत की रैंक थी 80 और अब छह स्थान खिसक गया तो अब रैंक हो गई 86, ठीक है। ऑप्शन सी आपका सही होगा, ठीक है। और ये जो लिस्ट जारी की गई इसमें कितने देश शामिल किए गए? टोटल 180 देश शामिल किए गए। जिन देशों में सबसे कम करप्शन हुआ, ठीक है ना, यानी कि इस सूची में टॉप पर कौन है जिसमें सबसे कम पर करप्शन हुआ, उसमें है न्यूजीलैंड और डेनमार्क, ठीक है। न्यूजीलैंड और डेनमार्क देश आपके पहले स्थान पर हैं, ठीक है। और जिस जिन देशों में सबसे ज्यादा करप्शन है सूची में लास्ट में कौन है? सोमा सोमालिया और दक्षिणी सूडान, ठीक है। कौन है? सोमालिया और दक्षिण सूडान। इन देशों में सबसे ज्यादा करप्शन देखा गया है। कौन इसको जारी करता है? तो बर्लिन स्थित ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा आपकी ये लिस्ट जारी कर की जाती है। नाम भी याद रखना है क्योंकि कभी-कभी एग्जाम में पूछता है कि करप्शन परसेप्शन इंडेक्स किसके द्वारा जारी की जाती है, तो बर्लिन स्थित ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा यह लिस्ट जारी की जाती है। बर्लिन क्या है? जर्मनी की राजधानी है बर्लिन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, छठवां क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने किस शहर में भारत का पहला चमड़ा पार्क स्थापित करने की घोषणा की है? ठीक है ना, भारत का पहला चमड़ा पार्क उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थापित किया जाएगा, ऐसा उत्तर प्रदेश की सरकार ने घोषणा की है। तो ये शहर है आपका कानपुर, ऑप्शन डी आपका सही होगा, ठीक है। तो यह परियोजना कानपुर जिले के रमईपुर गांव में स्थापित की जाएगी। कहां पर? कानपुर जिले के रमईपुर गांव में स्थापित की जाएगी, ठीक है। गंगा से थोड़ा हट करके आपका ये गांव है, ये शहर है रमईपुर, ठीक है। यहाँ पर क्या किया जाएगा, एक अलग से ट्रीटमेंट प्लांट लगाया जाएगा जिससे कि गंगा का पानी दूषित ना हो, ठीक है ना। गंगा के पानी को प्रदूषण से बचाने के लिए यहाँ पर अलग से एक ट्रीटमेंट प्लांट लगाया जाएगा, ठीक है, क्योंकि ट्रीटमेंट जरूरी होता है चमड़े को साफ करने के लिए, ठीक है ना। चलिए, बात हो रही है उत्तर प्रदेश की, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ। गवर्नर कौन है? चलिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए, मैंने बहुत बार आपसे डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में, लेकिन उससे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक चीज़ कहना चाहूँगा कि आप अगर हमसे सोशल मीडिया के थ्रू जुड़ना चाहते हैं, ठीक है, तो इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। हमारा फेसबुक पेज है, हमारा इंस्टाग्राम पेज भी है, इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए फटाफट से क्लिक करिए और फॉलो करिए। चलिए सातवां क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में एसबीआई का नया एमडी किसे नियुक्त किया गया है? मैनेजिंग डायरेक्टर, प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो ये दो लोग हैं आपके, एस जानकी रमन और ए के तिवारी, यानी कि ऑप्शन बी व सी दोनों सही होंगे, ठीक है ना। एस जानकी रमन और ए के तिवारी। हालांकि फिलहाल ये दोनों लोग वर्तमान में एसबीआई में ही काम कर रहे हैं, लेकिन किसी और अन्य पद पर। अब इन्हें क्या है, एमडी नियुक्त कर दिया गया है। आप सभी जानते हैं State Bank of India SBI के बारे में, ठीक है। इसको पहले किस नाम से जाना जाता था? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता था। बात हो रही है एसबीआई की, तो एसबीआई के वर्तमान में चेयरमैन कौन है? दिनेश कुमार खारा, जो आपका ऑप्शन ए है, ठीक है। दिनेश कुमार खारा जी एसबीआई के वर्तमान में चेयरमैन है। इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है। बढ़ते हैं आठवें क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में चर्चित काजा कैलास, कैलस, ठीक है, नाम आपको याद रखना है, काजा कैलस किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? ठीक है, तो काजा कैलस एस्टोनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है। ऑप्शन ए आपका सही होगा, ठीक है ना। अच्छा, क्यों बनी है? क्योंकि इसके पहले जो प्रधानमंत्री थे कौन? जुकर रतस। कौन थे? जुकर रतस यहाँ के पहले प्रधानमंत्री थे, लेकिन इनके ऊपर संपत्ति के गबन से संबंधित, ठीक है ना, इनके ऊपर आरोप लगे, जिसकी वजह से इन्होंने अपना पद छोड़ दिया, ठीक है। अब बात हो रही है एस्टोनिया की, तो यह एक यूरोपीय देश है, लेकिन ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ मैप में आखिरकार आपका एस्टोनिया कहाँ पर है। चलिए चलते हैं मैप की तरफ। तो देखिए, आप लोग जैसे ही सर्च बॉक्स में सर्च करेंगे और डालेंगे, टाइप करेंगे और सर्च करेंगे एस्टोनिया, तो देख रहे हैं आप, ये आपका यूरोप का ये आपको मैप दिख रहा है, ठीक है ना। ये कौन सा महाद्वीप है यहाँ पर आपका? ये यूरोप महाद्वीप है, ठीक है। जब आप एस्टोनिया डालेंगे और सर्च करेंगे, इसको जूम करेंगे, जैसे जैसे आप जूम करते जाएंगे, देखिए यहाँ पर दिख रहा है आपको बाल्टिक सागर के बगल में यहाँ पर ये आपका लिथुआनिया, लाटविया एंड उसके ऊपर है आपका ये एस्टोनिया, ठीक है ना। थोड़ा सा इसको और जूम कर देता हूँ मैं आप लोगों के लिए, तो यहाँ पर आपको क्लियर यहाँ पर दिख रहा हुआ है, ठीक है ना। कौन सा देश दिख रहा है आपको? एस्टोनिया दिख रहा है, और यहाँ पर इसकी ये आपको कैपिटल दिख रही है। क्या कैपिटल इसकी? टैलिन, ठीक है, टैलिन इसकी कैपिटल है, ठीक है। I hope आपको क्लियर हो गया होगा, यूरोपियन कंट्री है और इसकी लोकेशन कहाँ पर है। चलिए वापस चलते हैं हमारे क्वेश्चन आंसर हिस्से में, ठीक है ना। बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ।
तो काजा कैलस कहाँ की, किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी हुई है? एस्टोनिया की। ऑप्शन ए आपका सही होगा। चलिए बढ़ते वीडियो हमारी की तरफ, आगे की तरफ। आज के वीडियो में आठ ही क्वेश्चन थे। मैंने आपसे कल एक क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में 16 बिहार रेजिमेंट के commanding officer colonel B Santosh Babu को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इनको सम्मानित किया गया है युद्धकाल के दौरान, ठीक है, युद्धकाल के दौरान दिए जाने वाला, युद्धकाल के समय का आपको दिया जाने वाला पुरस्कार महावीर चक्र, ठीक है, ऑप्शन बी आपका सही होगा, ठीक है। ये आपका एक प्रकार का सैन्य पुरस्कार है, गैलेंट्री पुरस्कार है, ठीक है, ऑप्शन बी आपका सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब ले लेते हैं आज का प्रश्न, ठीक है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। हाल ही में आयोजित गणतंत्र दिवस की परेड में किस राज्य की झांकी को पहला स्थान प्राप्त हुआ? ठीक है ना, चार ऑप्शन है आपके पास, इनमें से जो भी आपको ऑप्शन करेक्ट लगता है उसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दे सकते हैं, ठीक है ना। अब आप सभी जानते हैं कि आपका जनवरी एंड आ गया है, तो अब आपका जर्मनी जनवरी महीने का पूरा एक कंप्लीट वीडियो आएगा। कब आएगा? एक फरवरी को, एक तारीख को आपको मिल जाएगा, तो उसको भी आप जरूर से देखिएगा, ठीक है ना। वो वीडियो किसके लिए, जिन्होंने daily current affairs का वीडियो मिस कर दिए हैं, कुछ वीडियो मिस कर दिए हैं या फिर वो नहीं देखना चाहते हैं, तो वो उस एक वीडियो को देख सकते हैं, जिससे कि आपके जनवरी महीने के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस उसमें कवर किए जाएंगे, ठीक है। तो वो ऑन मेकिंग है और जैसे ही आपका महीना एंड होता है तो आपको एक फरवरी को वो वीडियो आपको मिल जाएगा, तो उसको जरूर से देखिएगा। दूसरी चीज़, एक तो ये हो गई, दूसरी चीज़ ट्रिपल सी का, ठीक है, मैंने आप सभी से कहा था ट्रिपल सी की सीरीज स्टार्ट करने वाला हूँ जिस पर काम चल रहा है, ठीक है। एक सिलेबस के बारे में वीडियो आ चुका है, दूसरा वीडियो है आपका लिब्रे ऑफिस से रिलेटेड, ठीक है ना। हाँ, लिब्रे ऑफिस, क्योंकि लिब्रे ऑफिस से आपके बहुत ज़्यादा क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं ट्रिपल सी एग्जाम में, तो लिब्रे ऑफिस राइटर का पहला वीडियो आने वाला है एक से दो दिन में, ठीक है ना। तो वो भी मिल जाएगा आपको, उसके लिए भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं, या किसी और अन्य कोई अन्य टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हैं, ठीक है, या अन्य कोई सजेशन आपके मन में है तो वो भी आप दे सकते हैं, ठीक है। तो ये वीडियो आपको कैसे लगी हमें ज़रूर से बताएं, पसंद आती है तो लाइक और शेयर जरूर से कीजिएगा, और आप यहाँ तक आ चुके हैं चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना है, नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस कर लीजिए जिससे आप कोई भी वीडियो मिस ना कर सकें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।